आज हम लोग देखेंगे कैसे एक बैटरी से पॉजिटिव नेगेटिव वोल्ट जनरेट किया जा सकता है, जैसे कि twelve zero twelve, two zero two five zero five, और देखेंगे कैसे एक Voltage Divider भी बनाया जा सकता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
मेरे हाथ में है ये, आप लोग देख सकते हैं, ये है एक four volt zero point five ampere hour की बैटरी, मतलब ये एक five hundred milli ampere four volt के बैटरी है। यहाँ पर देख सकते हो जो वोल्टेज है वो फोर पॉइंट वन वोल्ट के आसपास है, और उल्टा मेज़र करेंगे तो ये माइनस फोर पॉइंट वन होता है। ज़्यादातर बहुत जगह पे हम लोग ऐसा फीडबैक इस्तेमाल करना होता है जहाँ पर प्लस माइनस मतलब ट्वेल्व ज़ीरो ट्वेल्व ऐसा इस्तेमाल करना होता है, तो इससे तो नहीं निकलने वाला है। तो बहुत जगह पे फीडबैक देने के लिए इस्तेमाल होता है। तो हम लोग ऐसे टाइप के कुछ बनाएंगे, चलिए देख लेते हैं कैसे बनाता है। तो मेरे हाथ में जो है ये दो रेजिस्टेंस है, सेम वैल्यू का रेजिस्टेंस है। चलिए मेज़र करके देखते हैं क्या है इसका वैल्यू। तो इसका जो वैल्यू है यहाँ पर देख सकते हो, जो वैल्यू है वो है हंड्रेड ओम्स के आसपास, नाइन्टी एट पॉइंट सेवन, ये भी सेम ही है, नाइन्टी एट पॉइंट एट। इसको ब्रेडबोर्ड में कनेक्ट करके देखते हैं कैसे बनाता है Voltage Divider. तो देख सकते हो यहाँ पर ये कंप्लीट हो गया। मैं पहले से ही इसको एम्पेयर मीटर में कन्वर्ट कर चुका हूँ, तो मैं ये देखने नहीं वाला हूँ आपको कैसे एम्पेयर मीटर में कन्वर्ट किया जाता है एक मल्टीमीटर को, क्योंकि ये वीडियो जो है ये बड़ा लॉन्ग हो जाएगा। तो चलिए प्लस को हम लोग कनेक्ट कर लेते हैं इस वाला रेजिस्टेंस के साथ, और माइनस को कनेक्ट कर लेते हैं। यह है माइनस प्रॉब, तो माइनस को कनेक्ट कर लेते हैं मेरा जो यहाँ पर बैटरी के नेगेटिव पोर्शन में, और एक जो है पिन है जो आएगा यहाँ पर देख सकते हो twenty point three milli ampere यहाँ पर फ्लो हो रहा है। चलिए एक बार वोल्टेज को मेज़र करके देख लेते हैं। तो बैटरी का जो वोल्टेज था वो कितना था, चलिए एक बार देखते हैं चेक करके। यहाँ पर देख सकते हो बैटरी का जो वोल्टेज था वो four point zero eight one, क्योंकि ड्रॉप हो जाएगा यहाँ पर Voltage Divider के साथ। यहाँ पर twenty point three milli ampere का वर्क यहाँ पर करंट फ्लो हो रहा है। तो यहाँ पर अगर मेज़र करेंगे तो यहाँ पर कितना देगा, यहाँ पर कुछ वायर के साथ वोल्टेज भी ड्रॉप हो रहा है। जो वोल्टेज आ रहा है यहाँ पर फोर पॉइंट ज़ीरो वन फोर, और यहाँ पर अगर इसको हम लोग एज ए ग्राउंड मानते हैं तो कितना आता है, यहाँ पर आता है टू पॉइंट Two point zero zero four मतलब टू वोल्ट। यहाँ पर आता है minus two point zero zero four मतलब अगर इसको पकड़ेंगे तो ऐसा जैसा होता है ना, ये ऑप एम्प चलाने के लिए हम लोग जब एम्पलीफायर में इस्तेमाल करते हैं ट्वेल्व ज़ीरो ट्वेल्व, तो ऐसा देख सकते हो यहाँ पर मुझे कितना मिला है two point zero zero three मतलब plus two and the minus two. तो ये बन गया है नेगेटिव वोल्टेज। चलिए एक बार लोड देके भी देखते हैं ये एलईडी वर्क करता है कि नहीं। ये बहुत ही कम लोड लेता है, मिली एम्पेयर के साथ, टेन मिली एम्पेयर के साथ लोड लेता है। चलिए यहाँ पर मैं एक बार दिखा देता हूँ ये काम करता है कि नहीं। तो देख सकते हो यहाँ पर काम कर रहा है, यहाँ पर एक काम कर रहा है और इसको यहाँ पर भी इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पर भी काम कर रहा है। मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ, अगर आप कोई भी Voltage Divider बना रहे हो जहाँ पर बहुत ही हाई जो लोड इस्तेमाल होने वाला है, कोई कुछ कुछ आईसी होता है, तो एक चीज़ मैं रिकमेंड करूँगा, बहुत ही छोटा वैल्यू का रेजिस्टेंस यूज़ करिए, जैसे कि ट्वेंटी ओम्स या हंड्रेड ओम्स के, ट्वेंटी टेन ओम्स। मगर एक चीज़ आपको ध्यान देना चाहिए, जब आप टेन टेन लगाएंगे तो वहाँ पर लोड यहाँ पर ट्वेंटी मिली एम्पेयर फ्लो हो रहा है, वहाँ पर आपको बहुत ही हाई एम्पेयर फ्लो होने का देखने को मिलेगा। और रेजिस्टेंस अगर छोटा वाट का होगा तो रेजिस्टेंस हीट होकर जल जाएगा। अगर रेजिस्टेंस ज़्यादा वाट के होगा, फाइव वाट टेन वाट, तब ये रेजिस्टेंस बहुत ही ज़्यादा आपको जो हीट प्रोड्यूस करे, ये आपको समझ लेना चाहिए।
अगर वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे वीडियो देखते रहे।